वेल्कम बैक टू दा स्टोरी टाइम हर रफते की तरह आज भी मैं आपके लिए एक नए स्टोरी लेकिए आया हूँ अल्दो ये स्टोरी मैंने जो है वो इंटरनेट पर पढ़ी है तो चलिए शुरू करते हैं ये स्टोरी है चार दोस्तों की जो कि एक अठ्थे कॉलेज में पढ़ते हैं और इंवन होस्तलम में इकटे ही रहते हैं जैसे आम student life में क्या होता है कि 3-4 जो दोस्त होते हैं वो गनिष्ट मित्तर होते हैं लड़कियों केस में उनके अच्छी सहलियां होती हैं जो आपस में share करती हैं हर बात को चाहिए वो दुख का पल हो चाहिए वो खुशी का पल हो वो हर पल को आपस में डिसकस करके उसे साट उट करते हैं इसी तरीके से ये चारों दोस्त भी आपस में शेरिंग करते हैं हसी मजाग भी करते रहते हैं और इसी शेरिंग को करते हुए वो समित बिताते जाते हैं जब उनको कॉलेज का टाइम खत्म होता है और इवन आप कह सकते हो कि फाइनल एक्जाम दिये तो इन दोस्तों ने आफस में सोचा है कि वाई कॉलेज के बाद हम लोग क्या है कि एक यह देखेंगे कि हमने जिन्दगी में क्या आचीव किया है लेकिन हां दस साल के बाद यह गरिंटीड है कि हम यहां पर पक्का मिलेंगे अब प्रावर यह थी कि दस साल के बाद मिलेंगे तो से ही लेकिन कहां पर मिलेंगे चो कि वह चारों दोस्त किसी रेस्टरॉन में ब खाने का बिल देगा सो आपिसली बात है कि वहां पर जो चारों दोस्ते वह सना शुरू होगे कि भाई देखो जो लास्ट में आएगा वह तो फस गया इनकी जो बात ही वह साथ में खड़ा वेटर सुन रहा था क्योंकि वह विल्लिंग के लिए आया हुआ था तो वेटर कहता कि मुझे आपकी बात जो है वह बड़ी अच्छी लगी तो मैं भी चाहूंगा कि कर दस साल के बाद मैं इसी रेस्टरांट में हुआ तो मैं आप लोगों से मिलना चाहूंगा और यह पता करूंगा कि आप दस साल के बाद आपने लाइफ में क्या अचीव किया हुआ है तो बात जब दिन आने लगता है तो दो-तिन दिन पहले यह दोस जो है वह आपस में एक दूसरे को कम्यूनिकेट करना शुरू कर देते हैं एक दोस दूसरे को फून करता और जाना है और तीसरा भी और चलता भी चारो दोस्त जो है, वो अपने term and condition को revise करते हैं कि याद रखना, जो last में आएगा, वो ही बिल देगा, तो जब वो उस hotel में आते हैं, तो पहला दोस्त सबसे पहले पहुंचाता है, फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा आता है, तीनों आपस भी sharing कर रहे होते हैं, और पूछ रह को फोन किया, कि भई आजा, काफी time हो गया, हम तुमारा वेट कर रहे हैं, तो उस दोस्त ने बोला, कि थोड़ा सा लेट हो जाँगा, आप कपे शेपे मारो, मैं पहुंच रहा हूं, वो तीनों कपे शेपे मार रहे होते हैं, अपने time pass कर रहे होते हैं, और sooner and later उनको लगत मैं पहुंच जाओंगा, अब तुमका खाना भी कतम हो गया, और फिर से वो फोन करते हैं, कहते हैं, खाना कतम हो गया है, हम अभी तक वेट कर रहे हैं, तो वो कहता है कि कोई बात नहीं, मैं आ रहा हो, तुम लोग आराम से बैठो, तब तक आपस में गप्शब लगाओ, म जाने लगे हैं, तो चोथा दोस्त बोलता है कि देख भई, तुमने जाना है तो जा, लेकिन याद रखना, मैंने इस रेस्टराउन का बिल दे दिया हुआ है, क्योंकि क्योंकि कंडिशन ये थी, कि जो चोथा दोस्त होगा, जो सबसे लास्ट में आएगा, मीन्स, वो इसी बिल पे करेगा, तो जब ये बात चल रही हो लती है, तो पर लोड्स पेकर में बात कर रहे थे, क्योंकि तीन दोस्त ने सेंटर में फोन रुखे बात कर रहे थे, तो तबी ये बात जोगा है, वो होटल का जे उस रेस्टरन का मालिक सुन लेता है, और वो उनके पास आता ह तो कि तो अब वहीत दोस्त होंग जो नहीं दस साल पहले यहां पर यह बादा किया था कि हम आएंगे तो तो तीनों दोस्त कि प्राइब लेकिन तुम्हें कैसे प्ता तो वह गोजता कि उस वक्त मैं वेटर था तो तीनों दोस्त खूश हो जाते खते हैं तुमने तो बड़ी जद़ प्रोग्रेस कर देखे थे हाँ मैंने काफी हाड़ वर्क किया और चुकि मैनेजर भी अच्छे थे और उन्हें मुझे मोका दिया मेरे पास कौलिफकेशन थी मेरा स्टेटेस डेजिगनेशन बदल था गया और आज के टाइम पे मैं इस होटल का मै बहुत खुशी हुए कि आप इस होटल में मेरे सामने फिर से रूबरू जहां पर बैठे हुए हैं चो तीनों दोस्त जो है वो बात तो इंशोर होगी कि बिल्तों पे हो चुका है लेकिन कहीं न कहीं उनके दिल में एक दुख रह गया एक फील रह गया यार कि दस साल के बा वो कहते हैं यार लेकिन तुम नहीं आए तो वो कहते हैं कि हमें बहुत फील हुआ कि 10 साल के बाद हम मिल रहे थे लेकिन तुमारी कमी काफी लगी तभी सामने से फोन पर आवाज आती है कि मैं अच्छली आपको फ्रेंड नहीं आपके फ्रेंड का बेटा बोल रहा हूं औ और मेरे पापा जो हैं मतलब जो आपके दोस्त हैं वो आसे 3-4 साल पहले ही एकस्पायर होगे क्योंकि उनको कैंसर हो गया था लेकिन मेरे पापा ने मरने से पहले ये बताया होगा था कि मेरे दोस्त आएंगे और उनका वो दिन होगा special moment होगी वो special moment जो बेकार नहीं जानी चाहिए तो अब इसलिए बात है मैं वापर होंगा नहीं तुम एकदम से जाओगी तो उनकी मुव्मेंट खराब हो जाएगी इसलिए तुम सबसे लास्ट में हमको बताना ताकि वो अपनी मुव्मेंट को इंजाय कर सकें क्योंकि उसके बाद कब वो इकटे हों कब बात करने का मुखा मिले तो ऐसा होगा नहीं लेकिन हाँ यह याद रखना कि बिल तुम्हारे साइट से ही पे होना चाहिए उन तीनों दोस्त को बहुत गहर कि जब हमागे बढ़ते हैं तो हम आपने जिंदकी में इतना बयस्त पर हो जाते हैं कि हम एक लिएग वने केक्र्ण कर लेते हैं तो याद राखिए once in a month और once in a week ये पक्का ensure कीजे कि आप अपने near and near one के साथ interaction में रखें, उनका हाल चल पता करते रहें विकर्स ऐसा ना हो जब आप बुलंदियों के उन्चाईयों में बैटे हो तो आपके साथ कोई ना मिले तो बच्चे ये क्या होता है कि हम life में चोड़ी बात से और फिर हम उनको बुलाना बन कर देते हैं और शायद वो छोटी सी बादिल पे इतना दबा लेते हैं कि उनसे सालों बात ना करो, शायद उस बात का किछी की life से जो आप compare करके देखो तो आपको लगीगा कि हमारी बात एक भीट फीकी थी, छोटी थी लेकि उसकी जिन्दकी काफी ज़्यदा matter करती है इसलिए हमेशा एक दूसरे के साथ टच में रहिए specifically to the person जो आपकी life में काफी ज़्यदा एहमियत रखते हैं because अच्छे लोग हमें हमेशा नहीं मिलते तो hopefully आप इस अच्छेव करेंगे हम जिन्दगी में कहीं भी पहुंच जाएं लेकिन हाँ हमारे जो near and dear हैं, हमारे जो अच्छे दोस्त हैं हमारे जो concern person जो हमारे लिए हमेशा well wishy रहते हैं हम उनके touch में हमेशा रहेंगे उनकी prayer में हमेशा रहेंगे और इवन उनके लिए भी अच्छे prayer करेंगे दन्यवाद दोस्तों